दिवाली आने से पहले ही सुप्रीम कोट ने पटाखे की विक्री पर पूरी तरह बैन करने को लेकर बड़ा फैसला सुनाया है। कोट ने कहा है कि केवल 8 बजे से 10 बजे तक पटाखे चला सकेंगे जिन विक्रेताओं के पास लाइसेंस है केवल वही पटाखे बेच सकेंगे। आउनलाइन पटाखे पर रोक अब भी जारी रहेगी अगर कोई आउनलाइन पटाखे विक्रिक करता है तो उस पर कोट की आउमानना का मुकदमा चलेगा वही नए साल और क्रिसमस पर रात 11 बच कर 55 मिनट से 12 बच कर 30 मिनट तक पटाखे चला सकते हैं दिवाली से पहले पटाखे बनाने वाली फैक्टरी की जाच की जाएगी दिवाली पर पटाखे चलाने से रोक नहीं है मगर जो सर्ते रखी गई हैं उन सभी सर्तों को माननी होगी आपको बता दे कि कोर्ट ने वायू परदूसर को देखते हुए ये नियम लागू किया है उम्मीद है कि आप सभी इस नियम का पालन करेंगे और वायू को परदूसर होने से बचाएंगे ऐसे सबसे बहतर होगा कि आप पटाखों की जगहां दीब जला कर खुसिया मनाएं तो और भी बहतर होगा इससे आपका आने वाला कल सुक्ष और साफ रहेगा तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहेए प्रहार टाइम